हेलो फ्रेंड्स बरसाद का मौसम है और आजकल बरसाद की बहुत ही अच्छी सबजियां बाजार में आ रही है उन्हीं में से एक है जुकीनी जिसको की हम स्क्वैश भी कहते हैं तो आज हम इसका रायता बनाएंगे जिसके लिए मैंने एक छोटे साइस की जुकीनी ली है और रेडी हो गई है अब इसको रायता बनाने के लिए हम एक पैन में दो कप पानी डालेंगे और उसे उबलने के लिए रख देंगे इस पैन में मैंने वन फोर्थ टीस्पून नमक का भी इस्तेमाल किया है जिससे की जुकीनी का बहुत ही अच्छा हरा कलर आएगा इस जुकी जुकीनी को हम ठंडे पानी में डाल लेंगे जिससे की इसका हरा रंग ऐसे ही अच्छा सा हमें दिखता रहे मेरे पास ठंडा पानी नहीं था इसलिए मैंने आइस क्यूब्स का इस्तेमाल किया है एक स्टेनर की सहायता से हम इस एक्स्ट्रा पानी को छान लेंगे और सॉफ अगर आपके पास भी गाड़ी दही है तो आप उसको अपने हिसाब से पतला कर सकते हैं पानी या दूद का इस्तेमाल करके तड़के के लिए मैंने यहां पे लिए हैं मस्टर्ड सीट्स हाफ टीस्पून काला नमक हाफ टीस्पून कुछ करी पत्ते और एक हरी मिर्ची को म डाल दिया है यह अच्छे से गरम था तेल इसलिए यह अच्छे से क्रैकल होने लगी है अब इसी में हम करी पते और काटी हुई हरी मिर्च को डाल देंगे 20-30 मिनट सौटे करने के बाद यह तड़का हमारा रेडी हो जाता है अब इस तड़के को हम जुकीनी और दही के मि ला देंगे और एक लिड़ से एक मिनट के लिए कवर करके रख देंगे ताकि सारा फ्लेवर दही में आ जाए अब यह रायता हमारा तयार है लास्ट में हम इसमें नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब आप चाहें तो इसको एजिटी सर्फ कर सकते हैं या किसी दूसरे सर्विंग बोल में निकालके अपनी इच्छा की गार्णिश करके आप इसको मेहमानों के लिए या फैमिली में सर्फ कर सकते हैं मैंने यहां पर पुदीने का इस्तेमाल किया है आशा करती हूं कि यह वीडियो मेरा आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और मेरी रेसेपीज को लाइक करेंगे जिससे कि मैं अच्छे अच्छे नए वीडियो भी आपके लिए बनाती रहूं थैंक्यू फर वाचिंग मैं वीडियो